यह जो चैप्टर है एडिशन इसमें काफी सम्स दिये है तुमको जो आप रैक्टिस कर सकते हो ठीक है इसलिए मैं वही कवर करूंगा जो इंपॉर्टन्ट है आपको एक दिया है टेक्स बूक में पेज नमबर 20 पे पेला है पहला है प्लस 4179 इसको एड करना है पहला नमबर लिख लिए उसके नीचे दूसरा नमबर लिख लिए यह जो अरेंजमेंट है इसको क्या कहता है वर्रेटिकल vertical q क्योंकि यह standing standing है ठीक है हम लोग खड़े खड़े प्लस कर रहे है so let's start आचा बीच में मैंने एक space छोड़ा है वहाँ पर क्यों space छोड़ा है टाकिया वहाँ पर carry कर सके मैं बता तो कैसे unit place को पहले प्लस करेंगे 2 plus 9 कितना होता है 11 है ना तो 11 का जो 1 है unit place का वह यहाँ पर जाएगा और जो 11 नंबर का जो 10th place पर 1 है मैं बर सिखा रहे तो कैसे 2 plus 9 11 है ता बरोबर तो यह जो unit place पर नंबर है वह यहाँ रहेगा और जो 10th place पर 1 है वह जाएगा carry इसको कहता है carry बनलब यहाँ से मैं यहाँ खीच दिया मैं यहाँ पर 11 नहीं लिख सकता 1 plus 4 कितना होता है 5 और 5 plus 7 कितना होता है 12 I repeat carry को भी plus करने का 1 plus 4 कितना होता है 5 5 plus 7 कितना होता है 12 so 12 का जो 2 है वह यहाँ पर रहेगा और 12 का जो 1 है वह यहाँ पर आएगा 1 plus 6 is 7 and 7 plus 1 कितना होता है 8 सब देख रहे हो carry को भी plus करना होता है बहुत बच्चे ऐसे होते हैं जो carry को plus नहीं करते है तो आपका पूरा answer रहोंगा आएगा carry जो आता है उसको भी plus करना है आपको 8 आया, अभी आपके कुछ carry होगा नहीं क्योंकि सिर्फ 8 नमबर आया है 5 plus 4 कितना होता है 9 so I hope आपको समझ में आ गया वैसे मैं second one आपको करके दिखाता हूँ 4984 775 so मैं 775 आगे से नहीं हमेशा पीछे से लिखना होता है units, tens, hundreds आगे से लिखो के wrong हो जाएगा so let's begin 4 plus 5 कितना होता है 9 करोगे तो answer आएगा 15 लेकिन मैं जैसे कि मैंने कहा 15 यहाँ पर नहीं लिखना है 5 यहाँ पर लिखा 1 जाएगा carry इसके बाजू के उपर carry ठीक है 1 plus 9 10 और 10 plus 7 कितना होता है 17 I repeat carry को भी plus करना होता है 1 plus 9 10 10 plus 7 17 17 का 7 यहाँ पर आएगा 1 जाएगा उपर carry को 1 plus 4 कितना होता है 5 ऐसे आपको और भी कुछ कोशन्स दिया आपको करना है अब डिरेक्ली अब लोग आ जो page number 22 पे textbook के page number 22 पे आपको एक question दिया है add horizontally हाँ मैं जानता हूँ ऐसा type का question हमने last वीडियो में भी किया था बड़ यह थोड़े बड़े number है तो ध्यान से दे को कैसे करना है horizontally मतलब sleeping sleeping अभी जो हमने उपर किया था वो किया था vertical standing standing यह है horizontal यानि sleeping sleeping तो जो number दिया है question में वो ऐसे का वैसे लिख लेने का sorry इस number मे unit place पे कौन है unit place पे 2 इस number में unit place पे कौन है 5 so 2 plus 5 कितना होता है 7 plus q कर रहा हूं क्योंकि मुझे add करने बोला है इसलिए unit को plus किया तो number भी मेरा unit last में लिखना है फिर 10s पे कौन है 1 इस number में 10s place पे कौन है 9 1 plus 9 कितना होता है 10 बच्चे लोग यहाँ पे आपको 10 नहीं लिखना है क्यों मैं आप एक चीज दिखा लो 10 है न 10 इसको जो 0 है unit place से बोह लिखा यह जो 1 है यह होगा carry यह आपको दिमाग में याद रखना है यह जो 1 है वो होगा carry वो आपको यहाँ पे दिमाग में याद रखना है यहाँ पे कही लिखना मत 1 आपको यह दिमाग में याद रखना है फिर आता है 100th place 5 और इस पे 100th place पे कोई है 3 5 plus 3 कितना होता है 8 लेकिन आपको एक चीज में दिमाग में याद रखने का बोला था carry है ना कितना था 1 so 5 plus 3 8 8 plus 1 कितना होता है 9 are we clear ठीक है और आखरी में कौन बच्चा units हो गया 10s हो गया 100s हो गया अब बच्चा 1000 1000 2 और यहाँ पे कौन है 1000 place पे 4 unit 10s 100s 1000 so 2 plus 4 2 plus 4 कितना होता है 6 समझ में आ गया so last time हम ने जो समझ केते हैं उसमें carry नहीं था इसमें carry है इसमें carry को क्या करना है दीमांग में याद रखना है अब हम करते हैं और एक question same वैसे ही है जान से लिखना 9 92,000 and 9 लिख दिया plus 429 इसमें unit place पे कौन है 9 इसमें unit place पे कौन है 9 9 plus 9 कितना होता है 18 18 लिख दिया 18 1 carry 1 carry आपको दिमांग में याद रखना है 0 अभी हम लोग जाएंगे 10s place पे 10s place पे कौन है 0 इज़र 10s place पे कौन है 2 0 plus 2 कितना होता है 2 और एक carry भी था कितना था 1 2 plus 1 कितना होता है 3 carry को इसमें मैंने add कर दिया फिर 100s place पे कौन है 0 100s place पे कौन है 4 0 plus 4 कितना होता है 4 अब देख सकते हैं units 10s 100 यह सब मेरा यहाँ पे नंबर खतम हो गया units 10 100 खतम हो गया लेकिन 92 तो बाकी है न so 92 में क्या करूंगा पूरा को पूरा वैसे ही वाँ पे लिख दूंगा समझ में आ गया ऐसी आपको 3rd question भी है इसके बाद वो करना है and we are done with our addition ठीक है कल हम शुरू करेंगे subtraction के साथ thank you so much कुछ doubts से आतो आप पूछ सकते हो झापको झापको पूरो झापको पुझे काुछ झापको